दोस्तों, आज इस वीडियो में जो है घटवार जाति के इतिहास को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और आपके साथ जो है इस प्रस्तुतिकरण में देखेंगे कि घटवार जाति के इतिहास क्या है और इनके इतिहास कितना प्राचीन है। लेकिन इस वीडियो को आरंभ करने से पहले मैं एक आपको डिस्क्लेमर प्रस्तुत करना चाहता हूं कि दोस्तों, इस वीडियो में मैं जो भी बातें करूंगा वो तार्किक आधार पे ही है, तो अपने बुद्धि और विवेक के आधार पे ही आप इसे समझें।
26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को इसी सेंट्रल हॉल में सर एडॉप्ट किया गया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे यहां संथाल परगना की दो जाति थी, खेतौड़ी और घटवाल, उसको एडॉप्ट किया कि ये ट्राइबल हैं, ट्राइबल थे और ट्राइबल रहेंगे। लेकिन जब 26 जनवरी 1950 को ठीक दो महीने बाद जब नोटिफिकेशन हुआ तो उस नोटिफिकेशन में ये खेतौड़ी और घटवाल का नाम किसी किरानी के गलती से, क्लर्क की गलती से, किसी बाबू की गलती से छूट गया।
हम या आप फैसला नहीं कर सकते हैं कि कौन समाज जो है वो एसटी में या किन्हें रखा जाएगा, किन्हें जो है वो एससी में रखा जाएगा। यह तो गवर्नमेंट के निर्णय ही अंतिम फैसला करती है। लेकिन जो ऐतिहासिक रूप से जो प्रमाणित आधार है उसके ऊपर मैं बात कर सकता हूं। एक इनमें महाशय हैं ब्रिटिश ऑफिसर्स हुए और उनके द्वारा लिखा गया एक पुस्तक, इसमें कास्टेयर्स की किताब जो है मेंथाई बंदोबस्त 1970 के समय भागलपुर कमिश्नरी में एक भी संताल नहीं था, ये कहा गया। भुइयां खेतौरी हिंदू मुस्लिम हाईलैंड्स थे लेकिन संताल नहीं थे, यह कहा गया। इस इलाके में संताल का आगमन 1810 में हुआ और जिनमें कहा गया है कि उस समय जो एक किताब है जो 1820 में यह बात का स्पष्ट करता है कि जब इलाके के जांच के लिए मजिस्ट्रेट आए, अर्थात जो इलाका आपको देवघर वाला इलाका है, जो भागलपुर वाला जो पहाड़ी इलाका है और जो आपको बिहार झारखंड का मुख्य जो पार्ट है, जहाँ पे पहाड़ी या खेतिहर या तो फिर भुइयां और या तो फिर आप कहें तो घटवार जाति के लोग अधिकांश मूल रूप से पाए जाते हैं, वहाँ पे यह माना गया कि जो संताल कम्युनिटी के जो जनजातीय समुदाय थे वो वहाँ पे नहीं था।
ऋषिकेश पांडा के नेतृत्व में एक कमेटी कांग्रेस की सरकार ने बनाई और 2014 के इलेक्शन के पहले उस कमेटी का रिपोर्ट आ गया। उस कमेटी की रिपोर्ट ने यह माना और एक आदमी को कोट किया उन्होंने, सर कास्टेयर हमारे यहां कमिश्नर हुआ करते थे, कास्टेयर की एक किताब थी कलेक्टर्स डायरी जो 1890 में उन्होंने लिखी थी, और उन्होंने कहा कि खेतौड़ी और घटवाल यहां के आदिवासी हैं और इवन जो संथाल जिनको की रिजर्वेशन मिला है वो 1810 में जो है संथाल परगना में आए और इसीलिए इनके साथ अन्याय है। मैं ये केवल कह रहा हूं कि हिस्टोरिकल ओमिशन है जिसका कि कोई रीजन नहीं है। कुछ ऐसी जातियां, मैं जिन जातियों का जिक्र कर रहा हूं ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर साहब, हिस्टोरिकल ओमिशन है जिसका कि कोई रीजन नहीं है, केवल किरानी की गलती से हो गया।
जब इलाके में उनको जांच के लिए भेजा गया तो उस वक्त मजिस्ट्रेट ने पाया कि पहाड़ी एरिया में संताल सौतार बस रहे थे, अर्थात ये साउथ वेस्ट से जो है इनका इलाके में, इस इलाके में उनका आगमन हुआ था।
तो अब इस पुस्तक और इन आधारों पे हम एक मिनट के लिए मान सकते हैं कि उस समय तक यहाँ पे संताल नहीं था। लेकिन एक यहीं पे हम एक दूसरे एक लेख का प्रस्तुत भी यहाँ पे आपको बताएंगे और समझाने की कोशिश मैं करता हूँ। जो लेख मुंडा जनजातीय समुदाय के ऊपर जो है छपा है, पूनम मिश्रा जी का लेख है, झारखंड के गवर्नमेंट के वेबसाइट पे ये डॉक्यूमेंट मौजूद है और जिनमें एक कहा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात को उठाया गया है और वो है संताल मारनी का इतिहास। संताल संताल मारनी एक ऐसा जगह है झारखंड के अंदर जो आप एक मिट्टी का टीला है और उस टीले पे माना जाता है कि हजारों की संख्या में जो है संताल लोगों का हत्या नरसंहार हुआ था प्राचीन काल में, और उसमें जो है उसी समाज के बाबू मर्दन सिंह का इतिहास उनके साथ जोड़ा जाता है। ये एक कथा है जो लोगों के बीच में जो है वो प्रसिद्ध है according to this document. So यहाँ पे क्या है कि जानकार लोग की मान्यता है कि उन दिन वहाँ के जो है घटवार बाबू मर्दन सिंह थे, बाबू साहब जाति के भुइयां थे। वे सभी जनजातियों के ही श्रेणी, वो वो भी वो भी कभी जनजातीय की ही श्रेणी में थे। अब यहाँ इस लेख के आधार पे हम यह बात समझ सकते हैं कि संथाल और भुइयां में कुछ सिमिलरिटी है, जैसा कि इस पुस्तक में बताया, इस लेख में बताया गया है कि जो है बाबू मर्दन सिंह भी कहीं ना कहीं जो है वो जनजातीय के ही श्रेणी में आते हैं। और इस आधार पर यह भी आप बात स्पष्ट हो जाता है कि शायद जो है वो जनजातीय और समुदाय भी राजपूत समुदाय में परिवर्तन हुआ कभी, और कभी जो है वो समुदाय में के कुछ खास लोगों का परिवर्तन हो गया, राजनीति जो है राजपूत समुदाय या जिनको एक छोटे राजा का के रूप में हम समझ सकते हैं, जो एक प्रांत में जिनका राज्य चल रहा था, एक हवेली कोठा जो भी आप कह लें उस प्रकार का जो है राजा हुआ करते थे, और जिनके घर पे जनजातीय समुदाय के ही जो गरीब लोग थे उन लोगों ने हमला कर दिया था। तो अपने ही बड़े जो धनवान लोग थे, जो राजा थे, उनके घर पे गरीब लोगों ने, उन्हीं के समाज के गरीब लोगों ने उनके घरों पे हमला कर दिया, और जिसके बाद जो है वहाँ पे बाबू मर्दन सिंह के द्वारा फिर से जो है जब काउंटर किया गया तो इसमें बहुत सारे जनजातीय संथाल लोगों का जो है वो नरसंहार हुआ, जिसको संताल मारनी के नाम से जाना जाता है। यह जो है देवघर महादेव की नगरी बैजनाथ धाम से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर पूर्व दिशा में स्थित है, जिसका आ, सरवा नामक गांव में जो है यह रहस्यमय एक तीर्थ स्थल बन चुका है आज के डेट में। तो इस बात से यह जो है वो मिलता है कि शायद जो है वो यह समाज के उपजाति के तौर पे घटवार जाति को आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं।
अब विषय आता है कि जो घटवार जाति है उनको रिजर्वेशन की आवश्यकता है कि नहीं। दोस्तों, इसमें कोई दो मत की विषय नहीं है कि घटवार जाति जो पहाड़ी भाई हैं, जो जनजातीय भाई हैं, उनको रिजर्वेशन की बहुत ही आवश्यकता है। किरानी के मिस्टेक्स के कारण जो है इनको 70 सालों से जनजातीय समुदाय का सर्टिफिकेट इन्हें नहीं दिया गया, जिन आधार पे इनको जो है वो रिजर्वेशन से अलग रखा गया। लेकिन अब फिर एक नया प्रश्न उठ खड़ा हुआ है कि जो इथेनोग्राफी करवाया गया, अर्थात जिनकी जो नस्लीय जो है एक परीक्षण जो होता है, उन आधारों पे जो है उनका जो है वो कहीं कहीं पे ये भी छपा है कि उनका रिजल्ट निगेटिव आ गया है, अर्थात उनको जनजातीय समुदाय से अलग जो है वो दूरी देखा गया है इन समुदाय के घटियार जाति के, घटवाल जाति के लोगों के बीच में। अब यहाँ पे यह चीज़ देखने की आवश्यकता है हमें कि घटवार जाति की जो अब आपके मन में प्रश्न आता होगा कि अर्थात जो ये इथेनोग्राफी होता है वो किन आधारों पे होता है। दोस्तों, काम करने की शैली जो है वो दूस-, दूसरे कम्युनिटी के साथ उनका किस प्रकार का मेलजोल है, उनका जो है व्यवहार कैसा है, पूजा पद्धति कैसा है, आ, किस देवी देवता को मानते हैं, इन तमाम सारे आधारों पर जो है ये निर्णय लिया जाता है कि कौन से लोग जो हैं वो एससी के कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं और कौन से जो है वो एसटी के कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। जो लोग कहते हैं कि ये एससी अर्थात शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत आते हैं, वो थोड़ा सा जो है अन्यायपूर्ण बात है, और इसलिए है यह बात अन्यायपूर्ण क्योंकि इन समाज के अंदर भी जो है भेदभाव जैसे चीज़ों का कोई जो है वो, वह उदाहरण नहीं देखने को मिलता है। और जब उदाहरण भेदभाव जैसे चीज़ों का नहीं देखने को मिलता है तो यह बात तो खारिज हो जाता है कि दरअसल जो है वो इन समुदाय को शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत जो है वो रखा जाना चाहिए। इवन कि आप मुसहर समुदाय के भी इतिहास जो बिहार में है उनके साथ यदि आप मैचअप करते हैं तो वहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है कि ब्रिटिश ऑफिसर्स जो है वो कहते हैं कि मुसहर समुदाय को हमने जो है बिहार के अंदर बसाया था। लेकिन अब यहाँ से एक प्रश्न आता है कि जिस प्रकार से बहुत सारे लोगों ने यह बात भी प्रस्तुत किया है कि शायद जो है उस समय में ब्रिटिश ऑफिसर्स को ये तो नहीं मालूम था कि वो रिजर्वेशन के लिए उनको जो है उनको कैटेगरी बदल देंगे या फिर उनको जनजातीय समुदाय घोषित कर देंगे या उनको रिजर्वेशन देना है, या उस 1800 के समय में 1810 में यह भी बात का पुष्टि नहीं था कि शायद भविष्य में जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत छोड़ना पड़ेगा। इन आधारों पर उस पुस्तक को पूर्ण रूप से न्यूट्रल माना गया है। लेकिन फिर एक ऐसे ही प्रश्न यहाँ पे उठ खड़ा होता है कि यदि वह पुस्तक न्यूट्रल इतना अधिक न्यूट्रल है तो फिर उस पुस्तक के आधार पे या तो फिर उस तमाम तरह के जो उस समय में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब रूल कर रहा था, भारत के ऊपर कॉलोनियल गवर्नमेंट का रूल था, तो उस समय में बहुत सारे ऐसी भी जातियाँ थी जो आज फॉरवर्ड कास्ट के अंतर्गत आता है, जो हिंदू धर्म के फॉरवर्ड कास्ट में है, जैसे कि आप लेंगे तो कायस्थ समा, समाज के लोगों को उस समय जो है वो चौथी चौथी वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत उनको रखा गया था। तो इन तरह के जो है वो न्यूट्रल न्यूट्रिफिकेशन जो है हम यह नहीं कह सकते हैं कि शत प्रतिशत जो है उसी एक पुस्तक को जो है वो हम आधारभूत मान सकते हैं, लेकिन वो अनचैलेंज है, कोई भी चैलेंज नहीं करते। I hope so कि आप लोगों को घटवार समुदाय से यदि आप बिलोंग करते होंगे और आते होंगे तो ये जानकारी आप लोगों के मध्य में इंपॉर्टेंट रहा होगा। तो कैसा लगा जानकारी कमेंट करके बताइएगा। कोई ऐसा कमेंट हो, कोई सुझाव हो तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं आगे, यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद।